class 9th वाले सभी बच्चों का स्वागत है। अब आपका पेपर रहेगा हिंदी का, class 9th विषय हिंदी। हिंदी में यदि आपको अच्छे अंक प्राप्त करना है तो जल्दी से इस वीडियो को अब आपको पूरा देखना पड़ेगा। नवी क्लास वाले सभी स्टूडेंट जल्दी से आप सभी से एक निवेदन है, एक बार अपने सभी दोस्तों को शेयर कर देंगे। साथ ही साथ मैं आप लोगों को बता देता हूं, यदि आप दोस्त हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा ताकि अन्य सब्जेक्ट के वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर हम पहला स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर सभी प्रश्न करना अनिवार्य है। 75 नंबर का आपका पेपर रहेगा, ठीक है। सही विकल्प चुनकर लिखना है। प्राणियों में सबसे मूर्ख समझा जाने वाला प्राणी है, ये क्वेश्चन छपेगा कल के पेपर में, ठीक है। मतलब आज का जो अभी पेपर आपका होने वाला है कुछ समय बाद, ठीक है, उसमें आपको मैं जब एनालिसिस आपको करवाऊंगा पूरा का पूरा ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। प्राणियों में सबसे मूर्ख समझा जाने वाला प्राणी है वो है गधा, ठीक है। राइट आंसर क्या लगा कर आओगे? गधा। गलती मत कीजिएगा, अपने हाथ में कॉपी और पेन उठा लीजिए और ये राइट आंसर लिख लीजिए। काव्य के भेद होते हैं तो इसमें आप लगाइएगा दो। कबीरदास की एक रचना है, उसका नाम है बीजक। अगला क्वेश्चन आपका है, रस के अंग होते हैं चार। जूहरी के साले का नाम क्या था? गया। और दो बेलों को कहाँ बंद कर दिया गया? कांजी हाउस। ये क्वेश्चन है जो आपके पेपर में आने की पूर्ण संभावना रखते हैं, तो आप सभी स्टूडेंट्स गलती मत कीजिएगा। यहाँ पर ऑब्जेक्टिव रूप में जो क्वेश्चन था कंप्लीट हो चुका है। अब रिक्त स्थान यहाँ पर देखेंगे, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। प्रेमचंद का जन्म में हुआ, ठीक है, बनारस। दो वर्णों के मेल से होने वाले परिवर्तन को संधि कहते हैं। कमल का पर्यायवाची शब्द पंकज है। श्रृंगार रस का स्थायी भाव रति है। दो बैलों की कथा के लेखक प्रेमचंद है। और एक भारतीय आत्मा माखनलाल चतुर्वेदी को कहा जाता है, ठीक है। नोट कर लीजिएगा इन प्रश्नों को, गलती मत करना, ध्यानपूर्वक पढ़ते चलना। कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट करके पूछ लेना। पंच परमेश्वर प्रेमचंद की रचना है। वात्सल्य का स्थायी भाव वत्सल होगा। एक अंक वाली रचना एकांकी कहलाती है। लासा की ओर राहुल सांकृत्यायन की रचना है। और रामचरितमानस ये महाकाव्य तुलसीदास जी का, और पद्मावत मलिक मोहम्मद जायसी का महाकाव्य है, ठीक है। आगे देखिएगा, यहाँ से ये क्वेश्चन बनेगा आपका, ये इसका आंसर मैं बोलूँगा तब समझ जाना। एक रामचरितमानस और एक पद्मावत, ठीक है। किसने लिखा ये पता है ही आपको। सत्य फत्य देख लीजिए, जूरी के दो बेल हीरा व मोती थे, तो इसमें आप सत्य लगाइएगा। समास में शब्दों का योग होता है, बिल्कुल।
राहुल सांकृत्यायन का जन्म मध्य प्रदेश में हुआ, असत्य करिएगा। विलासिता की सामग्रियों से बाजार भरा पड़ा है, सत्य। वात्सल्य रस का स्थायी भाव रति है, असत्य करिएगा। कबीर एक समाज सुधारक थे, सत्य। आगे हम बात करेंगे एक शब्द एक वाक्य में उत्तर। तो आंसर यहाँ पर आप लोगों के लिए लिख रखे हैं। हिंदी साहित्य का स्वर्णयुग किस काल को माना जाता है? तो भक्ति काल। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्व क्या कहलाते हैं? अलंकार। विद्यालय शब्द का संधि विच्छेद होगा, विद्याधन आलय दीर्घ संधि है, और हिमालय में ये भी दीर्घ संधि है, हिमधन आलय हो जाएगा सेम। किन्हीं दो महाकाव्यों के नाम लिखिए, अभी मैंने बताए हैं आपको, पद्मावत और रामचरितमानस। कबीर की भाषा सदुकड़ी, ठीक है, कबीर की भाषा सदुकड़ी, ठीक है, सदुकड़ी है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर छः से लेकर मैं आपको तेईस तक बता रहा हूँ। इन क्वेश्चनों को यदि आपने नहीं पढ़ा है तो बिना देर के इन क्वेश्चनों को पढ़ लीजिएगा, पेपर में आपको ये प्रश्न देखने को मिलने वाले हैं। कांजी हाउस में कैद पशु की हाजिरी क्यों ली जाती थी? मानसरोवर से कवि का क्या आशय है? ये क्वेश्चन देख लीजिए, इनसे बाहर आपका एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। यदि आपने इन प्रश्नों को अभी तक याद नहीं करा है तो इन प्रश्नों को जल्दी से याद कर लीजिए, ठीक है। ये क्वेश्चन चौदहवा, पंद्रहवा, सोलहवा, सत्रहवा, अठारहवा, संदर्भ प्रसंग भी आएगा, ठीक है। नहीं, इनमें से जो क्वेश्चन आपको नहीं मिल रहा है कमेंट करके पूछ लीजिएगा। साथ ही मैं बता देता हूँ, इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो और वहाँ पर से पीडीएफ डाउनलोड कर लेना ताकि पढ़ने में दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। एप्लीकेशन लिखना है आप लोगों को, प्राचार्य को स्थानांतरण प्रमाण पत्र की या ध्वनि विस्तारक यंत्र की, दोनों में से किसी एक की आपको लिखना है। और एक विषय पर निबंध लिखना है, विज्ञान का चमत्कार, विद्यार्थी जीवन में अनुशासन का महत्व, पर्यावरण प्रदूषण, शिक्षा का महत्व, ठीक है। ये आपका पेपर पूरा हो चुका हो चुका है। एक से लेकर बाईस तक संपूर्ण क्वेश्चन आपको बता दिए, आंसर भी बता दिए हैं। इनमें से जो आंसर आपको चाहिए मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं शेयर कर दूंगा। धन्यवाद।